दोस्तों, ये जो डबल AAC blocks होते हैं, जिन्हें कि Autoclaved aerated concrete blocks कहा जाता है, क्या इनका इस्तेमाल आपके घर के लिए सही होगा? कौन से कंडीशन में आपको इन ब्लॉक का इस्तेमाल करना चाहिए, कौन से कंडीशन में नहीं, और इन डबल AAC blocks की लाइफ कितनी होती है? क्या डबल AAC blocks का इस्तेमाल करने के बाद घर बनाने का जो कॉस्ट है वो कम हो सकता है? तो ऐसे बहुत सारे सवालों के जवाब हम इस वीडियो में देखेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि आपके घर के लिए डबल AAC blocks सही है या नहीं। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज तो ये आ जाती है कि डबल AAC blocks के बारे में बहुत सारे लोगों को ये लगता है कि इनका इस्तेमाल 10-20 साल पुराना हो सकता है, पर ऐसा नहीं है दोस्तों। 1920 से लेके आज तक इन डबल AAC blocks का इस्तेमाल किया जा रहा है। अगर किसी चीज का इतने सालों से इस्तेमाल हो रहा है तो इसका मतलब यह है कि उसके रिजल्ट अच्छे हो सकते हैं। इसी वजह से लोग जो है इतने दिनों से इन डबल AAC blocks का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब अगला सवाल जो कि आपके दिमाग में यह आया होगा कि आखिर इस डबल AAC blocks की लाइफ कितनी होती है। तो वैसे तो कंसिडर किया जाता है कि इस डबल AAC blocks की जो लाइफ है वो 100 साल तक होती है, पर आप जो है 50 से लेके 80 साल तक इन डबल AAC blocks की लाइफ को कंसिडर कर सकते हैं। हाँ, पर इसके लिए आपके डबल AAC blocks की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। अब वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमें यह जान लेना चाहिए कि डबल AAC blocks का इस्तेमाल आप आखिर कौन से स्ट्रक्चर में कर सकते हैं। तो डबल AAC blocks का इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ आप आरसीसी स्ट्रक्चर में कर सकते हैं। अगर आपका घर लोड बेरिंग है, ऐसे समय में आप जो है डबल AAC blocks का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो बेहतर होगा, क्योंकि लोड बेरिंग स्ट्रक्चर में दीवारों के ऊपर आपके पूरे घर का लोड होता है। तो ऐसे लोड बेरिंग स्ट्रक्चर में मैं आपको रेकमेंड नहीं करूंगा कि आप जो है डबल AAC blocks लगवाएं। पर चिंता मत कीजिए, आजकल बहुत सारे घर जो है वो आरसीसी टाइप में बनाए जाते हैं, यानी कि ऐसे घर जिनमें कि कॉलम और बीम को प्रोवाइड किया जाता है। आसान भाषा में आपके पूरे छत का लोड जो है आपके बीम और कॉलम उठाते हैं, तो उसे हम आरसीसी स्ट्रक्चर कह सकते हैं। तो ऐसे स्ट्रक्चर में आप अपने इंजीनियर से कंसल्ट करने के बाद डबल AAC blocks का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब वीडियो के एंडिंग में हम ये देखेंगे कि कुछ कंडीशन ऐसी होती है जहां पर आपको रेकमेंड नहीं किया जाता कि आप जो है डबल AAC blocks का इस्तेमाल करें। तो वीडियो के एंड पार्ट में हम इसके बारे में जरूर देखेंगे। अब ये जो डबल AAC blocks है, इन्हें बनाने के लिए क्वार्ट्ज सैंड के जो एग्रीगेट्स होते हैं, calcine, gypsum, lime, Portland cement, पानी और एल्यूमिनियम पाउडर, इनका इस्तेमाल किया जाता है। अब जो डबल AAC blocks है, इनका सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि इनका वजन जो है वो रेड ब्रिक से 50% तक कम होता है। इसका फायदा यह होता है कि जो बड़े-बड़े स्ट्रक्चर बनते हैं उनमें ओवरऑल जो कॉस्टिंग होती है वो कम लग जाती है। इसका सबसे बड़ा कारण यह होता है कि स्ट्रक्चर अगर लाइट वेट है तो उसे ओवरऑल जो स्टील लगने वाला है वो भी कम लगता है। तो इस वजह से कॉस्टिंग में बहुत ही बड़ा डिफरेंस आ सकता है बड़े प्रोजेक्ट में। और जैसा कि आपने आसपास की बड़ी बिल्डिंग्स में इन ब्लॉक का इस्तेमाल देखा होगा, तो इसका सबसे बड़ा कारण कॉस्ट ही होता है। दूसरा कॉस्टिंग का फायदा यह होता है दोस्तों कि इससे काम जो है बहुत ही जल्दी कंप्लीट हो पाता है, क्योंकि ये जो डबल AAC blocks है इनका साइज रेगुलर रेड ब्रिक से ज्यादा होने के कारण नंबर ऑफ जॉइंट्स कम आते हैं। इस वजह से मोर्टार का भी प्रमाण कम लगता है और काम जो है बहुत ही तेजी के साथ कंप्लीट हो पाता है। तो इन फैक्टर्स के वजह से बड़े बिल्डिंग्स में इसका इस्तेमाल बहुत ज्यादा प्रमाण में किया जाता है। दूसरी चीज यहाँ पर यह आ जाती है कि ये जो डबल AAC blocks है इनका वाटर एब्जॉर्प्शन फैक्टर जो है वो 10 प्रतिशत से भी कम होता है। यानी कि ये जो डबल AAC blocks है, ये अपने अंदर पानी को ज़्यादा खींचते नहीं है। फॉर एग्ज़ाम्पल के लिए अगर आप इन डबल AAC blocks को ज़्यादा देर तक पानी के अंदर डुबो के भी रखते हैं तो इसका कोर जो है वो आपको सूखा मिल सकता है। तो मेनली इसके दो फ़ायदे होते हैं। सबसे पहला फ़ायदा तो ये आ जाता है कि जैसे कि आपने देखा होगा, अगर पाँच छह दिन तक बरसात कंटिन्यूस चलती रहती है तो बाहरी बरसात के पानी की वजह से ईंटें जो है वो गीली होने लगती है और उसकी नमी जो है वो अंदर के तरफ़ आने लगती है और आपको दीवारें जो है वो पूरी तरह से गीली दिखाई देने लगती है और आपका पेंट जो है वो भी खराब दिखने लगता है। अगर यहाँ पर डबल AAC blocks होते हैं तो ये चीज़ आपके डबल AAC blocks के साथ होने की संभावना बहुत ही कम होती है, क्योंकि जैसा हमने देखा ये ईंटें जो है अपने अंदर पानी को जल्दी नहीं सोखती है। तो, तो इस वजह से उस दीवार का जो अंदरूनी भाग होगा वो जल्दी गीला नहीं दिखाई देगा। तो इसी चीज़ का फ़ायदा बड़े प्रोजेक्ट में उठाया जाता है क्योंकि वहाँ पर डबल AAC blocks से बनी हुई दीवार को बाहर की तरफ़ सैंड प्लास्टर ज़रूर किया जाता है पर अंदर के तरफ़ कुछ जगह पर डायरेक्टली जिप्सम को लगा दिया जाता है। वहाँ पर सैंड प्लास्टर को नहीं किया जाता है। ये तो हो गई एक्सटर्नल वॉल की बात। पर जहाँ तक बात आती है दोस्तों इंटरनल वॉल की तो इंटरनल वॉल में आप दोनों बाजू से डायरेक्टली जिप्सम प्लास्टर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस वजह से जो सैंड प्लास्टर का कॉस्टिंग है, ये यहाँ पर बच जाता है। अगला एडवांटेज है इन डबल AAC blocks का कि ये अच्छे फायर रेजिस्टेंट होते हैं। उसके बाद इसकी थर्मल एफिशिएंसी जो है, वो भी अच्छी होती है। अगर आप इन डबल AAC blocks का इस्तेमाल करेंगे तो 25 प्रतिशत तक एयर कंडीशन के कॉस्ट में भी सेविंग हो सकती है। अगला advantage in double AAC block का आता है, जो कि है थर्मल एफिशिएंसी, जो कि रेगुलर रेड ब्रिक से तीन टाइम ज़्यादा होती है। तो अगला एडवांटेज इसका यह है कि इसकी जो फिनिशिंग है, वो भी अच्छी आती है। अगर हम कंपेरिजन करेंगे रेड ब्रिक से तो इनके कॉर्नर्स, एजेस और जब भी आप इन डबल AAC blocks की दीवार बनाते हैं तो उसकी फिनिशिंग भी बहुत ही अच्छी आती है। और ओवरऑल जो लेबर कॉस्टिंग है दोस्तों, वो भी कम लगता है। अब आते हैं कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ की तरफ़। तो ये जो डबल AAC blocks है, इनकी कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ तीन से लेकर पाँच न्यूटन एम एम स्क्वायर होती है। अब अगर हम बात करें इन डबल AAC blocks के साइजेस की तो चार इंच बाय आठ इंच बाय चौबीस इंच का ब्लॉक आपको मिल सकता है। दूसरा ब्लॉक आता है जो कि छह इंच बाय आठ इंच बाय चौबीस इंच और तीसरा ब्लॉक जो कि नौ इंच बाय आठ इंच बाय चौबीस इंच इस साइज़ में आपको अवेलेबल है। चलिए अब रेट के बारे में भी जान लेते हैं। तो डबल AAC blocks जो है आपको चार इंच वाला पैंतालीस रुपए से लेके पचपन रुपए तक मिल सकता है। छह इंच वाला ब्लॉक जो है आपको पैंसठ रुपए से लेके पचहत्तर रुपए तक मिल सकता है। उसके बाद में जो नौ इंची ब्लॉक है वो आपको नाइन्टी फाइव रुपीज से लेके एक सौ पांच रुपए तक मिल सकता है। अब ये रेट आपके क्वालिटी, लोकेशन और जो अलग अलग ब्रांड्स है उनके ऊपर डिपेंड करता है। और ये जो डबल AAC blocks है इनको ज्वाइंट करने के लिए जो मोर्टार इस्तेमाल किया जाता है वो होता है पॉलीमर मॉडिफाइड एडेसिव मोर्टार। चलिए ये तो हो गए डबल एसी के एडवांटेज। पर जब बात आती है प्रैक्टिकल एप्लीकेशन की तो आपको कुछ चीजें जरूर ध्यान में रखनी चाहिए। पहली चीज तो ये आ जाती है कि जब भी आप डबल AAC blocks का इस्तेमाल करने वाले हैं तो जो कोई भी आपका घर होगा या फिर बिल्डिंग होगी उसका आरसीसी स्ट्रक्चर कंप्लीट होना चाहिए। उसके बाद जाकर आपको जो है डबल AAC blocks का इस्तेमाल कर लेना चाहिए, क्योंकि जैसा आपने देखा होगा ग्रामीण इलाकों में पहले ब्रिक वर्क कंप्लीट किया जाता है, उसके बाद में कॉलम वर्क किया जाता है। तो ऐसा डबल AAC blocks के साथ अगर आप करेंगे तो डबल AAC blocks में आपको क्रैक दिखाई दे सकते हैं, क्योंकि ये जो डबल AAC blocks है इनका इस्तेमाल खास करके पार्टीशन पर्पस के लिए किया जाता है। अगर आप इनके ऊपर लोड देते हैं तो आपको इसके ऊपर क्रैक दिखाई दे सकते हैं। दूसरी चीज यहाँ पर यह आ जाती है कि जो आपका प्लिंथ वर्क होगा उसके नीचे का वर्क जो है उसके लिए आप रेड ब्रिक या फिर फ्लाई ऐश ब्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि वहां पर जो मटेरियल फिल किया जाता है उसका लोड भी दीवारों के ऊपर आता है। तो इसीलिए प्लिंथ के नीचे आपको डबल AAC blocks का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और जैसे कि मैंने आपको पहले पॉइंट में भी कहा है कि डबल AAC blocks को लोड बेरिंग स्ट्रक्चर के लिए रेकमेंड नहीं किया जाता। तो दोस्तों जैसे हमने देखा कि डबल AAC blocks के बहुत सारे एडवांटेज है, जैसे कि इसकी लाइफ भी अच्छी होती है, इसकी वजह से आपको बिल्डिंग बनाने की लागत भी कम आती है। हालांकि जो बड़े स्ट्रक्चर है उसमें ये कॉस्ट का पॉइंट बहुत ही ज्यादा मैटर करता है। तो अगर आप अपने घर के लिए डबल AAC blocks का इस्तेमाल करने वाले हैं तो सबसे पहली चीज आपका आरसीसी वर्क पहले कंप्लीट होना चाहिए, यानी कि आपके घर का कॉलम, बीम और स्लैब पहले कंप्लीट होना चाहिए, उसके बाद जाकर आप दीवारों के लिए डबल AAC blocks का इस्तेमाल कर सकते हैं। और जब भी आपको डबल AAC blocks का आपके बिल्डिंग के लिए इस्तेमाल करना है तो आपके इंजीनियर से आपको एक बार जरूर सलाह मशवरा कर लेना चाहिए, क्योंकि हर जगह पर साइट कंडीशन अलग-अलग होती है। इस वजह से आपके इंजीनियर का कंसल्टेशन वहां पर बहुत ज्यादा जरूरी होता है। जैसे हम पहले देखते थे कि बड़ी बिल्डिंग में ही डबल AAC blocks का इस्तेमाल किया जाता था, पर आजकल जो छोटे घर बनते हैं उनमें भी डबल AAC blocks का इस्तेमाल किया जाने लगा है। तो दोस्तों आप अपने घर के लिए डबल AAC blocks का इस्तेमाल करना पसंद करेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। और अगर आप रेड ब्रिक और डबल AAC blocks इन दोनों का कंपैरिजन वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो कैसे चलेगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो पसंद आ गया हो तो इसे लाइक कर दीजिए और इन तीनों वीडियो में से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकता है।